How to use Jio Sim in Vivo mobiles. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपने अपने Vivo के मोबाइल में कोई Jio Ki Sim डाली है और अगर आपके फ़ोन में Jio Ki Sim वर्क नहीं कर रही है, आप करना चाहते हैं Jio Sim की सेटिंग्स, तो कैसे कर सकते हैं, आइए जानते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने Jio Ki Sim लगा रखी है अपने फ़ोन में, यहाँ पर नेटवर्क नहीं आते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले आप अपने फ़ोन में Jio Ki Sim इंसर्ट कर लीजिए। उसके बाद आपको सेटिंग्स को ओपन कर लेना है अपने फ़ोन में। उसके बाद यहाँ पर आपको तीसरे या चौथे नंबर पर एक ऑप्शन मिल जाता है dual SIM and mobile network, इस ऑप्शन पर आप टच कर दीजिए। और उसके बाद यहाँ पर यहाँ पर हमने सिम वन में Jio Ki Sim लगा रखी है, तो हमें सिम वन की सेटिंग्स करने के लिए यहाँ पर सिम वन के नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा इनेबल the SIM card. यहाँ पर आप इस ऑप्शन को चालू कर दीजिए अगर आपने बंद कर रखा है तो। उसके नीचे एक ऑप्शन है नेटवर्क मोड का, इस पर आपको टच करना है। उसके बाद एक ऑप्शन है फोर जी, अगर आपके फ़ोन में एल टी ई दे रखा है तो आप वो ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। और उसके बाद आपको डेटा रोमिंग का एक ऑप्शन मिलेगा, डेटा रोमिंग को चालू कर दीजिए। उसके बाद कंटिन्यू कर दीजिए। यहाँ पर एक ऑप्शन है कैरियर का, इस ऑप्शन पर आपको टच करना है और ये वाला ऑप्शन आपको ज़रूर चालू कर देना है अगर बंद है। उसके बाद बैक आइए, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा एक्सेस पॉइंट नेम्स का, आपको इस ऑप्शन पर टच करना है। और उसके बाद एक ऑप्शन है रीसेट टू डिफ़ॉल्ट, इस पर टच कर दीजिए। ये रीसेट होने लगेगा तो कुछ सेकंड्स का वेट कर लीजिए। ये आप देख सकते हैं कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद बैक आना है। अगर आपके फ़ोन में दे रखा है वोल्टी कॉल, आपको ये ऑप्शन भी चालू कर देना है। ये सब सेटिंग्स करने के बाद अपने मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट कर लीजिए। उसके बाद आपकी Jio Ki Sim आपके फ़ोन में चलने लगेगी और नेटवर्क भी आने लगेंगे। तो अगर ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें।